Welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस फ्रेश कमाल एपिसोड के अंदर। और आज है मंडे मॉर्निंग और क्या कुछ चल रहा है Crypto Market का हाल, सारी अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और Crypto Market देखें तो 950 बिलियन डॉलर से ऊपर बना हुआ है, 954 बिलियन डॉलर का पूरा ग्लोबल Crypto Market कैप है। हल्की सी जो है डाउनफॉल है हमको देखने को मिल रही है, लेकिन बिटकॉइन के लेवल 21,800 तक पहुंच गए थे। अगर अभी आप देखेंगे 21,244 पे जो है बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। और बिटकॉइन के अगर हम लास्ट 24 our के हाई लो देखें तो बिटकॉइन ने क्या कुछ किया है। बिटकॉइन अगर आप देखेंगे 21,700 पे गया और 20,900 पे भी गया, तो 20-21 पे जो प्राइस है ना वो स्टेबल हो चुके हैं। लेकिन मार्केट अल्टीमेटली अभी आपको एक डुबकी और लगा के दिखाने वाला है, जो 17,000 डॉलर का बिटकॉइन ने एक लो हिट किया, उससे भी नीचे के लेवल बिटकॉइन आपको दिखा सकता है इन द कमिंग मंथ। मतलब जुलाई के अंदर ये सब चीज़ें जहाँ तक है हमको देखने को मिल सकती हैं। डिपेंड करता है जुलाई में क्या कुछ रहता है मार्केट का। और अगर हम देखें 21,240 पे जो है बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है, हल्की सी डाउनफॉल है, 20,900 का लो है, 21,783 का हाई है। ये कुछ बिटकॉइन के रहे हैं लास्ट 24 our के अंदर मूवमेंट्स। और अगर हम यहाँ पे देखें इथीरियम को तो इथीरियम 1261, 1270 इस रेंज तक भी चला गया था, 1 लाख के करीब। और अभी जो है 1222 डॉलर पे चल रहा है और अभी भी काफ़ी अच्छा लेवल है। अगर आप देखें 97 98,000 डॉलर पे जो है इथीरियम के प्राइस चल रहे हैं। काफ़ी अच्छी ग्रीनरी इथीरियम के अंदर आई है। और Tether 3 number, USD 4 number, Binance coin 238 dollar पे बना हुआ है और 15% ये भी गया है लास्ट 2-3 डेज़ के ऊपर, डेज के अंदर ऊपर। XRP ripple 6 number की सबसे बड़ी cryptocurrency 0.36 डॉलर के साथ बनी हुई है। Binance USD की बात करें 0.9 डॉलर के साथ 7 नंबर पे। कार्डानो 0.50 के साथ बना हुआ है, 0.27 जो है हल्की सी ग्रीनरी है, 8 नंबर पे है कार्डानो। 9 नंबर पे 41 42 के करीब पहुंच गई थी, लेकिन थोड़ी सी नीचे आई है, 26% ऊपर भी गई है 1 वीक में। सोलाना के प्राइस चल रहे हैं 40 डॉलर पे। और डॉज कॉइन की बात करें तो 0.07 डॉलर पे चल रहा है, 11% की ग्रीनरी है, 31% जो है लास्ट 7 डेज में ऊपर भी गया है। पोलका डॉट 11 नंबर पे 8 डॉलर के साथ बनी हुई है यहाँ पे। और अगर हम डाई देखें तो 12 नंबर पे और Shiba Inu 13 नंबर पे आके फिक्स हो गया है। और काफ़ी अच्छी अगर हम Shiba Inu का मार्केट कैप देखें तो Shiba Inu का मार्केट कैप 6.33 बिलियन डॉलर का है। और 14 नंबर पे ट्रॉन है जिसका 6.31 है। तो ट्रॉन भी कभी भी ऊपर आ सकता है क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों के मार्केट कैप में, और ट्रॉन कभी भी 13 नंबर पे आ सकता है। तो अभी Shiba Inu का प्राइस देखें तो 0.4 टाइम 0 11 की सीरीज़ चल रही है Shiba Inu की, जो कि काफ़ी अच्छे लेवल पे आके स्टेबल हुआ है Shiba Inu. और ट्रॉन 14 नंबर पे, एवलॉन्च 15 पे है 20 डॉलर के साथ, एवलॉन्च 15 नंबर पे आ चुकी है फिर से।
तो एवोलॉन्च का भी मार्केट कैप बढ़ रहा है, काफ़ी नीचे रैंक फिसल गई थी। रैप बिटकॉइन 16 पे है, पॉलीगॉन मैटिक 18, लाइट कॉइन 20, यूनिस्वैप 19। तो ये कुछ रैंक्स चल रही हैं। और शिबा इनु की अगर हम बात करें तो शिबा इनु ने क्या कुछ किया है लास्ट 24 आवर में, तो अगर आप प्राइस देखेंगे तो इस प्राइस पे आके ना स्टेबल हो गया है, 11 की सीरीज़ पे बना हुआ है, का, काफ़ी अच्छी सीरीज़ है। 1099 का एक लो भी हिट किया, 1196 का तकरीबन तकरीबन 1200 की सीरीज़ का एक हाई भी हिट किया। सत्रह लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड लोगों की नज़र में पहुंचने वाला शिबा इनु 13 नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency बन चुकी है और 1.8% जो है शिबा इनु इस टाइम पे डाउन चल रहा है। अगर हम चार्ट की बात करें तो शिबा इनु का चार्ट क्या कह रहा है, शिबा इनु का चार्ट जो चल रहा है वो चल रहा है सिर्फ 11 की रेंज में, 0 टाइम 4 टाइम 0, और सिर्फ एक यहाँ पे 1099 का लो हिट किया, लेकिन प्राइस जो है, मूवमेंट जो है वो सिर्फ 11 की रेंज में ही घूम रहे हैं, 11 की सीरीज़ में ही घूम रहे हैं अभी। और अगर हम यहाँ पे बात करें ट्रेडिंग वॉल्यूम की तो 26% यहाँ पे रेड में चल रही है ट्रेडिंग। तो ये कुछ करंट हाल हैं शिबा इनु के और Crypto Market के। थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे स्टेबल हुआ है 20-21 पे, लेकिन मार्केट के लेवल नीचे भी जाते हुए जल्दी दिख सकते हैं। तो शुरुआत करेंगे शिबा इनु से। Shiba Inu burn portal reward to be distributed in two to three days. तो शिबा इनु के बर्न पोर्टल से जो बर्निंग करता है उनको रिवॉर्ड मिलते हैं, वो भी रायोशी विजन जो टोकन है वो वाले, और आपको पता ही होगा। तो रिवॉर्ड यहाँ पे टू टू थ्री डेज के अंदर जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। एक साइकिल है रिवॉर्ड्स की भी, और रिवॉर्ड्स यहाँ पे मिल जाएंगे टू टू थ्री डेज को अगर आप देखेंगे। और बर्न पोर्टल जो है शिबा इनु का वो यहाँ पे fifty plus fifty billion plus जो है टोकन्स की बर्निंग कर चुका है शिबा इनु की। तो बिल्कुल अगर लास्ट 24 आवर में हम शिबा इनु की बर्निंग का नंबर देखें तो काफ़ी ज़्यादा बर्निंग हुई है और 213 मिलियन जो कल नंबर हमको देखने को मिल रहे थे काफ़ी टाइम से 100 मिलियन के नीचे, तो 213 मिलियन जो है शिबा इनु बर्न हुए हैं लास्ट 24 आवर के अंदर, और जिसकी वजह से शिबा इनु का जो बर्न रेट है वो बढ़ चुका है 622% तक। इतना ज़्यादा बर्न रेट बढ़ गया है इतने टोकन्स की बर्निंग की वजह से। नेक्स्ट अपडेट है लाइट कॉइन को लेके। जी हाँ, लाइट कॉइन फाउंडेशन की तरफ से ये अपडेट आया और ये एक इवेंट होने वाला है लाइट कॉइन को लेके, और ये इवेंट होने वाला है अक्टूबर 21 से लेके 22 तक। तो अक्टूबर में ये इवेंट होगा and the Litecoin Foundation proudly present the first wave of speakers for the third annual Litecoin summit at hotel in Las Vegas. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये जो लाइट कॉइन समिट है ये होने वाला है 21 से लेके 22 अक्टूबर तक। अब इवेंट इतना ज़रूरी क्यों है? अब लाइट कॉइन का समिट होने वाला है, लाइट कॉइन को लेके इवेंट है, तो अक्टूबर में लाइट कॉइन को लेके जो है हमको हलचल देखने को मिल सकती है। जब किसी कॉइन का कुछ इवेंट होता है तो वो बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे देखें ये इवेंट होने वाला है Litecoin Summit 21 से 22 अक्टूबर को, और लाइट कॉइन फाउंडेशन की तरफ से अगर आप देखेंगे बहुत सारे यहाँ पे जो है आने पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे बहुत बड़े बड़े नाम हैं, तो एक कहीं ना कहीं लाइट कॉइन को लेके जो है एक बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है 21 से लेके 22 अक्टूबर को। नेक्स्ट अपडेट है ट्रॉन और यूएसडीडी को लेके। ट्रॉन और यूएसडीडी, जो यूएसडीडी का डीपैग है वो यहाँ पे अभी तक बना हुआ है, और स्टेबल कॉइन यूएसडीडी और यूएसटीसी, ठीक है, यूएसटीसी का तो पहले ही हो चुका है, आपको पता है लूना यूएसटीसी का क्या हो, कुछ हो चुका है। लेकिन ट्रॉन अभी तक अपने यूएसडीडी को वन डॉलर पे नहीं ला सका है। Tron stable coin USDD which is meant to maintain its value at one dollar, जो जिसकी वैल्यू वन डॉलर पे होनी चाहिए, continue to trade below the dollar peg on Sunday. USDD the world largest sixty third crypto currency with a market cap of seven zero seven million dollar and trading at zero point ninety seven. तो 0.97 के करीब इसके प्राइस चल रहे हैं, जो जिसको होना ही वन डॉलर पे चाहिए था। और ये आप देखें वन डॉलर को हिट नहीं कर पाया जून थर्टीन के बाद। तकरीबन तकरीबन यहाँ पे अगर आप देखें टू वीक्स होने को आए और ये अभी तक हिट नहीं कर पाया है। ये भी यहाँ पे डी पैक बना हुआ और इतने ज़्यादा मिलियंस में डिप्लॉय किए गए ट्रॉन की तरफ से, ट्रॉन डाओ की तरफ से, ट्रॉन, लेकिन अभी तक रियलिटी यही है कि ये U S D D one dollar पे अभी तक नहीं आ पाया है। नेक्स्ट अपडेट है टाइम स्क्वायर को लेके। जी हाँ, time to build Time Square in metaverse, partner with the Sandbox. अब टाइम स्क्वायर के बारे में आपको पता ही होगा, Time magazine has partner with blockchain based gaming company the Sandbox to build Time Square in the metaverse. Time Square is an iconic cultural centre और यहाँ पे अगर आप देखेंगे टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है यूनाइटेड स्टेट के अंदर। और यहाँ पे अब जो टाइम मैगजीन ने एक पार्टनरशिप की है सैंडबॉक्स के साथ, सैंडबॉक्स के प्राइस भी अगर आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा हलचल हमको देखने को मिली। अब पूरा जो टाइम स्क्वायर है उसको यहाँ पे मेटावर्स के अंदर भी लेके आने वाले हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें last year in September Time launched an NFT community initiative featuring the original artwork of more than 40 influential artist. तो अब यहाँ पे टाइम जो है बिल्ड करेगा टाइम स्क्वायर को इन मेटावर्स, वो भी सैंडबॉक्स के मेटावर्स के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है इंडिया की तरफ से। Crypto exchanges suffer in India but the RBI does not give up on the blockchain. तो ब्लॉकचेन का तो यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। और अगर आप यहाँ पे देखें in India the downturn in the crypto market, And the government overly restrictive control over the industry have caused caused many exchanges to suffer, और बहुत सारी एक्सचेंजेस सफ़र भी कर रही हैं। और यहाँ पे अब जो है जल्दी ही वन परसेंट जो टीडीएस है वो भी एप्लीकेबल होने वाला है। और इसके साथ साथ यहाँ पे 28% जीएसटी जो कि कल मीटिंग होने वाली है और कल परसों तक जो है उसका भी फैसला हो जाएगा कि जीएसटी क्रिप्टो के ऊपर लगेगा या नहीं लगेगा, लगेगा तो कब से लगेगा, ठीक है, उसका भी फैसला हो जाएगा। लेकिन अगर आप देखें Wazirx volume drops 95% over the last year. Wazirx का जो वॉल्यूम है वो लास्ट ईयर अगर आप कंपेयर करेंगे पिछले कुछ टाइम का तो 95% जो है वॉल्यूम गिर चुका है Wazirx का। और एक न एक टाइम पे अगर आप देखें लास्ट ईयर तक भी Wazirx नंबर की नंबर वन एक्सचेंज होया करती थी, मतलब इंडिया की। अभी तो कॉइन डीसीएक्स थोड़ा ऊपर आ चुकी है, नंबर उसने ले लिया ऊपर, लेकिन fell 95% since October last year due to new tax regulations. October के बाद से अगर आप देखें 95% जो यहाँ पे वॉल्यूम है 95% since October last year due to new tax regulations. यहाँ पे वॉल्यूम जो है बिल्कुल Wazirx का गिर चुका है और बाकी एक्सचेंजेस का भी यही हाल है। और India introduces new tax on cryptocurrency activity, सारी चीज़ें आपको पता है। तो वन परसेंट टी डी एस और ट्वेंटी एट परसेंट जी एस टी का भी फैसला जल्दी हो जाए। लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें वो है Saitama को लेके। Saitama we to आ चुका है, माइग्रेशन हो चुका है। ये Saitama we to नहीं है, ये ओल्ड Saitama है। और अगर आप देखेंगे 270, 260 के करीब जो है ग्रीनरी हमको एक देखने को मिल रही है। इसके अलावा कॉइन मार्केट कैप के ऊपर बीस हज़ार cryptocurrency हो चुकी हैं, जिसका अपडेट हम आपको कल ही दे चुके हैं, एक बहुत बड़ा नंबर है। उसी के साथ यहाँ पे आज Saitama की जो ओल्ड Saitama है रैंक हो चुकी है थर्टी वन हंड्रेड से भी ऊपर, दो लाख सत्रह हज़ार लोगों की वॉच लिस्ट में है Saitama। और प्राइस में अगर ज़ीरो देखेंगे तो काफ़ी ज़ीरो ऐड हो चुकी हैं, काफ़ी ज़ीरो आ चुकी हैं Saitama के प्राइस में। और अगर हम Saitama we to की बात करें तो वो भी मार्केट में आ चुका है और ट्वेंटी एट हंड्रेड पे उसकी रैंक है। अभी ओल्ड Saitama की बात करें तो टू सिक्सटी परसेंट जो है इसका जो एक ग्रीनरी है वो हमको देखने को मिल रही है। और अगर हम चार्ट देखें तो ये कुछ चार्ट चल रहा है, एक बुर्ज खलीफा जो यहाँ पे है। तो ये कुछ करंट cryptocurrency अपडेट्स थी। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर फिलहाल इतना ही। कोई भी क्वेश्चन, कोई सवाल है आप पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम, Twitter के लिंक्स हैं, फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले खुद से रिसर्च कर लेना, वो बेहद ज़रूरी होती है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।